अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आए तो लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे आने वाली नई वीडियोस को देखने के लिए बेल आइकॉन पे क्लिक करें आज हम लोग बनाएंगे कचोड़ी कचोड़ी का नाम सुनके लगता है दाल की कचोड़ी रहेगी बेसन की कचोड़ी रहेगी पर हम लोग बनाएंगे आज मटर की कचोड़ी इसकी टेस्ट बिल्कुल ओसम जबबर्दस जगास रहती है और ये कमेंट्स उन लोगों ने दिय जिल लोगों ने मेरे आद की ये कचोड़ी खाई ये बहुत ही टेस्टी रहती है इसे बनाने के लिए सबसे पहले लगेगा नामक जीरा बाउडर, सौफ का बाउडर, लाल मिर्च, गरम मसाला, किचिन किंग मसाला, लसुन, अदरक, हरी मिर्च और दनिया अभी दनिया, अदरक, लसुन, और हरी मिर्च को हम लोग पीस लेंगे इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाना है हमें क्योंकि ये फिलिंग के लिए यूज करेंगे तो इसमें मोटे पीसिस नहीं होने चाहिए अभी इसका पेस्ट बना लेंगे हम लोग देखिए इस तरह से इसके बाद लेंगे हम लोग अभी मटर, मटर को अच्छे से दोग के उसे बॉयल करना है दो सीटी लगवा के इसके बाद इसका भी हम लोग पेस्ट बनाएंगे मिक्सी जार में पहले मटर लेंगे बिल्कुल fine paste बनाना है नीट लगे तो एक दो चमच पानी का इस्तिमाल करें और इस तरह से paste बना है बिल्कुल पतला सा पैन में oil लेंगे उसमें डालेंगे अद्रक लसुन का paste उसे थोड़ा सा बूनना है फिर डालेंगे मसाले कीरा पाउडर, सौफ का पाउडर, नमक, लाल मेज, किचिन किंग मसाला और गरम मसाला से बून लेंगे शकर और बेसन डालना है फ्रेंड्स वो बात में डालेंगे हम लोग सौरी मैंने आगे मेंशन नहीं किया है वो अभी इसमें डालेंगे हम लोग मत्र का पेस्ट जो अमने बनाया है अच्छी से बूलते जाएंगे जब तक पेस्ट राय होता जाए अभी इसमें डालेंगे हम लोग शक्कर एक चमच शक्कर डाला है मैंने सौरी फ्रेंड्स मैंने आगे इंग्रीडेंट्स में मेंशन नहीं किया है इसके बाद डालेंगे देड़ चमच बेसन और अच्छी से बूलेंगे जिसे पेस्ट ड्राय भी होगा और टेस्टी भी होगा करेबन पांच से साथ मिनट लगेंगे इस अच्छी से बूलने में अभी हम लोग आटा गून देंगे मैदा लेंगे पहले बाहूल में उसमें डालेंगे नमक और एक चमच शक्कर करिए तर यह में में डालेंगे देल सब्सक्राइब है तेल अच्छ से मेकिस करना है कि बाद दिस तरह से अगर मुठ्षी बन ती है तो हम आटा गूनदेंगे चापाती से लेंगे यह तोड़ा सक्ताटाक बूना है और ऊसे 5 मिनिट हम लोग अच्छे से स्मूत कर लेंगे मूंना अक्षे से ये बाद कवर करके हम लोग से रखेंगे आधे गंटे के लिए साथ होने के लिए आधे गंटे के बाद इसका 1 कोशन Лेंगे हां माय है करोक हिससी कछ लोहि लेनी है सिर्क टरा से ड्राइब हो गया में के टॉछ करेंगे थोटा सा बेलना जादा नहीं हालके हाथ से यह करें पूरा कचोरी हो बनाने करें कि करनां तो भर द्युक्तरी तां मेरी इसमें एक चमच हम लोग ये मिक्स्चर डालेंगे और उसे पाक करना है दिखिए इस तरह से पोटली बनाएंगे पोटली का पार्ट जो अच्छे से चिपका लेंगे अब इसके बाद इसे हम लोोग अलके हाँ ऑदसे ही बल के जादा बढ़ा नहीं करना हैrendre साइस का ही हमिया पेलना है और ज्यान रहे कचोडी फटे नहीं अब इसे गरम तेल में हम लोग फ्राय करेंगे पहले फुल 600 पर बाद में कूरा बीमियांच पर करना है दीमियाज पे ही ये खस्ता बनेगा कचोडी, फास्ट पे करेंगे तो ये सॉफ्टी रह जाएगा, तेके इस तरह से इसे फुलाना है अच्छे से, उसके बाद पूरा दीमियाज पे ही रखना है, बिल्कल हल्वाई के जैसी कचोडी बनेगी, बहुत ही टेस्ट इसका मज़े क्रिस्प, क्रंची और बढ़िया सा कलर आया है इसका, बिल्कल कचोडी तैयार हो गई है, इसे चटनी और सॉस के साथ सर्फ करें, बहुत ही टेस्टी है खाने में, एक बार जरूर बनाए, और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे आपके कमेंट का इंतजार रहता है, प्लीज फीडबैक जरूर दें और मेरा वीडियो देखने के लिए थांक यू